हेलो बच्चों, इस वीडियो में हम लोग khargosh aur kachua की कहानी सुनेंगे। तो चलिए कहानी को शुरू करते हैं। एक जंगल था, उस जंगल में रहता था एक khargosh और एक kachua। एक दिन khargosh और कछुए ने दौड़ की शर्त लगाई और अपनी इस दौड़ को देखने के लिए उन्होंने जंगल के कुछ और जानवरों को भी बुला लिया, जैसे कि शेर, बंदर। दौड़ शुरू हुई। khargosh तेजी से दौड़ने लगा और kachua धीरे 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 चल पड़ा। khargosh ने जब पीछे मुड़कर देखा तो kachua बहुत ही पीछे था, इसलिए वह एक पेड़ के नीचे आराम करने के लिए कुछ देर के लिए रुक गया और khargosh को पता ही नहीं चला कि वो कब सो गया।
kachua लगातार धीरे धीरे चलता ही रहा, वो कहीं बीच में नहीं रुका। जब khargosh अपनी नींद से जागा तो देखा उसने कि kachua तो ऑलरेडी ही विजय स्तंभ यानी कि फिनिश लाइन पर पहुंच गया है। और इस तरह से दौड़ में kachua जो था जीत गया और khargosh जो था वो हार गया। तो बच्चों, क्या समझे आप इस कहानी से? तो हमें इस कहानी से ये शिक्षा मिलती है कि धैर्य और लगन से काम करने से हम अपने जीवन में सफल होते हैं।
Do like, subscribe and share this video.